नमस्कार, NDTV India देख रहे हैं आप, मैं Tabish Husain और Sawaal India Ka में आज बात दिल्ली की करेंगे, दिल्ली दिल्ली की कानून व्यवस्था की, यहाँ पर महिलाओं की सुरक्षा की, क्योंकि एक ऐसा मामला हुआ है फिर से दिल्ली में जिसने सबकी चिंता को बढ़ा दिया है। ये मामला यहाँ के Shahbad Dairy में हुआ, जहाँ पर सरेआम एक युवती की हत्या जो है वो कर दी गई। और दिल्ली में यहाँ पर आपको बताएं, दिल्ली के Shahbad Dairy इलाके में सोलह साल की लड़की की चाकुओं से गोदकर हत्या कर दी गई और ये पूरी वारदात सी सी टी वी में कैद हो गई। ये उस जगह की तस्वीरें जो सामने आई वो भी आप देखिए। ये रास्ता है जहां पर लोग भी मौजूद थे और सरेआम किस तरह से इस युवती की जो है वो हत्या कर दी गई चाकुओं से हमला करके। दिल्ली में इस नाबालिग की हत्या के आरोपी को पुलिस ने Bulandshahr से गिरफ्तार कर लिया है और पुलिस के मुताबिक बीस साल के आरोपी साहिल ने लड़की को रास्ते में रोका और चाकुओं से कई बार वार किया, इसके बाद पत्थर से हमला किया। और पुलिस का इसको लेकर कहना है कि दोनों एक दूसरे को जानते थे, लेकिन शनिवार को किसी बात पर दोनों का झगड़ा हुआ। जब रविवार शाम पीड़ित बर्थडे पार्टी में जा रही थी तभी आरोपी ने हमला किया। तो इस मामले पर दिल्ली पुलिस का क्या कहना है, सबसे पहले आप वो सुनिए।
किसी एक बच्ची की नृशंस हत्या की गई है। पुलिस इमीडिएटली वहां जाकर बच्ची को जो विक्टिम है उसका आइडेंटिफिकेशन करती है, साथ ही इंटायर सर्कमस्टांसेस और एक्यूज्ड को ज़ीरो इन किया जाता है और उसके आधार पर और साथ ही जो नज़दीक का जो सी सी टी वी जिसके ज़रिए ये बात कैप्चर हुआ और ये पता चल सकता है, तो उसका एनालिसिस, उसकी स्टडी कर कर जो टीम्स हैं वो डिस्पैच की गई हैं। अब से थोड़ी देर पहले यू पी के Bulandshahr से उस एक्यूज्ड को हमने गिरफ्तार किया है, उसको अब लेकर आ रहे हैं और बाकी जो फर्दर न्यूएंसेस ऑफ जो केस है वो हम उस तक पहुंचकर और बेस्ट पॉसिबल एविडेंसेस कलेक्ट करेंगे और स्ट्रिक्टेस्ट पॉसिबल पनिशमेंट एक्यूज्ड को हो और उस तरह के एविडेंसेस और सर्कमस्टांसेस कोर्ट के सामने प्रोड्यूस करिए हम कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की कोशिश करेंगे। जो बात ये सामने आई है कि दोनों एक दूसरे को जानते थे, या तो कल ही या उससे पहले कभी कोई झगड़ा हुआ है या बातचीत बंद हुई है, इसका रोष, इसका गुस्सा जो है इस तरह के नृशंस हत्या को अंजाम देने में एक्यूज्ड ने किया है और ये एक अमानवीय और एक नृशंस कृत्य है और इसको ध्यान में रखते हुए जो हम स्ट्रॉन्ग एविडेंसेस कलेक्ट कर कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की कोशिश दिल्ली पुलिस की रहेगी।
तो यहाँ पर उसको पकड़ लिया गया है और आपने सुना दिल्ली पुलिस की तरफ से कहा गया, स्पेशल कमिश्नर दीपेंद्र पाठक बता रहे थे कि सबूत जुटाकर कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की कोशिश जो है वो यहाँ पर की जाएगी। लेकिन इस पर जो प्रतिक्रियाएं आई हैं वो भी आप देखिए। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal, उन्होंने इसको लेकर ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि दिल्ली में खुलेआम एक नाबालिग बच्ची की बेरहमी से हत्या कर दी जाती है, ये बेहद दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। अपराधी बेखौफ हो गए हैं, पुलिस का कोई डर नहीं है। एलजी साहब, कानून व्यवस्था आपकी जिम्मेदारी है, कुछ कीजिए, दिल्ली के लोगों की सुरक्षा सबसे महत्वपूर्ण है। और इस पर दिलीप पांडे आम आदमी पार्टी की तरफ से क्या कहते हैं वो भी आप देखिए।
हमने पहले भी बार बार इस बात को कहा है कि दिल्ली की कानून व्यवस्था अगर एलजी साहब की दो तीन प्रमुख जिम्मेदारियों में से एक बड़ी जिम्मेदारी है, तो एलजी साहब ऐसा कुछ करते हुए क्यों नहीं दिखाई देते कि दिल्ली की जनता और दिल्ली की कानून व्यवस्था, दिल्ली की पुलिस के बीच जो अविश्वास की खाई है वो कम होती नजर आए। ऐसा करते हुए एलजी साहब कभी भी क्यों नहीं दिखते? एक साल हुए उनको आए हुए दिल्ली में, और एक साल के अंदर दिल्ली की कानून व्यवस्था का सत्यानाश कर दिया, बेड़ा गर्क कर दिया।
तो इस पर बात करते हैं आगे। हमारे सहयोगी मुकेश हमारे साथ जुड़ गए हैं और एलन राव साहब हैं हमारे साथ जो पूर्व पुलिस अधिकारी हैं दिल्ली पुलिस के। राव साहब, पहले आपके पास मैं यहाँ पर आता हूँ। ये जब भी ऐसी कोई घटना होती है, जाहिर है कानून व्यवस्था को लेकर सवाल उठते हैं, लोगों के जहन में बड़ी चिंता जो है वो पैदा हो जाती है कि किस तरह से बेखौफ अपराधी जो है वो ऐसी घटनाओं को अंजाम देते हैं। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये बड़ा गंभीर आ, मामला है और एक ग्रूसम मर्डर एक माइनर लड़की का कितनी बार इक्कीस बार चाकू मारने के बाद जो किया है, नो डाउट इसमें पब्लिक का फेथ है जो पुलिस में और कानून में वो जरा हिल जाता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन साथ साथ एक बात और भी मैं बता दूं कि हम ये किस मानसिक स्थिति के लोग बनते जा रहे हैं हमारे दिल्ली में, जो ऐसे ही किसी बच्ची का इतना जघन्य तरीके से, मतलब एक rarest of the rare case की कैटेगरी में मैं इसको केस को समझूंगा। जब पकड़ लिया गया तो हो सकता है इसका ट्रायल के जल्दी ट्रायल हो और जल्दी इसको फांसी की सजा मिले, that is there. But लोगों में ये हो क्या रहा है। दूसरी बात यह है कि दूसरे जो लोग हैं, जो कि पब्लिक के लोग हैं, तमाशबीन बन के देख रहे हैं, वो बात अलग है कि पुलिस के बारे में पुलिस ने तुरंत कार्रवाई करके उनको पकड़ लिया। आ, ऐसे मर्डर केसेज में जो आपस की रंजिश की भावना के साथ किए जाते हैं, उनको पुलिस की खबर बहुत जल्दी मिलती नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ये वाला केस भी इसी कैटेगरी में आता है कि ये जो अपराधी है जिसने एक बच्ची को इस प्रकार से मारा है, वो एक आ, क्या रंजिश लेके किया हुआ, क्योंकि इतने जबरदस्त तरीके से इक्कीस बार चाकू मारना और फिर पत्थर से मारना, ये तभी ये दर्शाता है कि उसके दिमाग में कितना रंजिश भरी हुई थी, कितना उसको भावना थी।
जी राव साहब, ये भी बताया जा रहा है कि ये जो अपराधी है ये पहले से जानता था इस लड़की को। मुकेश भी हमारे साथ है, उनके पास चलते हैं, मैं आपके पास आता हूं।
यस, ये।
मुकेश उस जगह पर मौजूद हैं। मुकेश, अगर इस मामले को हम यहाँ पर देखें, जो सी सी टी वी तस्वीर सामने आई है, वहां पर लोग भी नजर आ रहे हैं, किस तरह से उसके बावजूद बेखौफ होकर ये जो अपराधी है इस हत्या को अंजाम देता है। इस जगह के बारे में आप बताइए, पुलिस तक कैसे जानकारी पहुंची और कैसे इसको पकड़ा गया?
देखिए, जो इलाका है ये स्लम एरिया है और यहाँ पर मोस्टली जो लोग हैं वो गरीब तबके के लोग रहते हैं, मजदूरी करते हैं, वो लोग यहाँ पर रहते हैं। आ, दूसरी बात यह है कि जो आरोपी है वो लड़की को पहले से जानता था, यानी कि पहले से उसकी दोस्ती थी और आ, कल या उसके एक दिन पहले उसका लड़की से किसी बात को लेकर झगड़ा हुआ। उसके बाद आरोपी पूरी कॉन्स्पिरेसी के साथ चाकू लेकर पहुंचा, उसने लड़की का रास्ता रोका और एक के बाद एक वो चाकू से लड़की पर उसने करीब बाईस बार वार किए। उसके बाद पास में कुछ पत्थर पड़े हुए थे, उसने पत्थर उठाया और लड़की के सिर पर वार किया। खास बात यह कि जब ये पूरी घटना हो रही थी तब वहाँ पर रात के तब घटना के वक्त जो है जो समय था वो रात के नौ बजे था और गली में काफ़ी लोग खड़े हुए थे, लेकिन वो तमाम लोग जो है खड़े रहे, किसी ने भी लड़की को बचाने की कोशिश नहीं की। अगर लोग चाहते तो एक ही आरोपी था जिसको वो पकड़ सकते थे, लेकिन कोई आगे नहीं आया और आरोपी बड़े आराम से हत्याकांड को अंजाम देने के बाद जब उसने ये सुनिश्चित कर लिया कि लड़की की मौत हो गई है, उसके बाद यहाँ से भाग गया। अब पुलिस ने आरोपी को Bulandshahr से गिरफ्तार कर लिया है, उसको दिल्ली लेकर आ रही है और जांच में ये बात सामने आई है कि आरोपी बीस साल का है और वो ए सी रिपेयरिंग का काम करता था। आ, उसके जो पिता हैं वो भी मजदूरी करते हैं, उनका नाम सरफराज है। और आरोपी को जहां से पकड़ा गया Bulandshahr से, वहां पर उसके कोई रिलेटिव हैं, उनके यहाँ ये रुका हुआ था। वहाँ से पुलिस ने मोबाइल लोकेशन को ट्रैक किया और फिर पकड़ा है। तो काफ़ी एक तरह से कहें जिस तरह से पूरी घटना हुई है, रोंगटे खड़े कर देने वाली घटना है और ये दिखाती है कि दिल्ली कितनी बेदर्द है। तमाम जो इस तरह के मामले होते हैं जिनमें सड़क के बीच में या गली में कोई किसी की हत्या कर देता है और लोग तमाशबीन बनकर खड़े रहते हैं। आ, लोग चाहें तो आगे बढ़कर थोड़ी बहुत हिम्मत दिखाकर ऐसी घटनाओं को रोक सकते हैं, लेकिन लगातार ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं और इनको लेकर जो पुलिस की आ, कानून व्यवस्था है उस पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। हालांकि अब इस मामले में आरोपी गिरफ्तार कर लिया कर लिया गया है और पुलिस का दावा यह है कि बहुत जल्दी ही इस मामले में आ, जो चार्जशीट है वो कोर्ट में पेश की जाएगी और आरोपी के खिलाफ जो भी लीगल एक्शन हो सकता है वो पूरा किया जाएगा।
शुक्रिया मुकेश आपका इस सब जानकारी के लिए। तो उस जगह के बारे में मुकेश बता रहे थे, स्लम ये इलाका है और यहाँ पर आप देखिए जो तस्वीरें सी सी टी वी की आई हैं वो इतनी दर्दनाक हैं कि उनको दिखाया भी नहीं जा सकता है, जिस तरह से इस हत्या को अंजाम दिया गया है। राव साहब, यहाँ पर मैं आपके पास लौटूंगा। Arvind Kejriwal भी इसको लेकर ट्वीट करते हैं, जो कि कहते हैं कि दुर्भाग्यपूर्ण है ये जो मामला है और अपराधी बेखौफ यहाँ पर हो गए हैं, पुलिस का कोई डर नहीं है। आपको भी लगता है कि पुलिस का डर कहीं ना कहीं खत्म हो रहा है, कम हो रहा है अपराधियों में?
देखिए, ये इसमें तो इस केस को देखने एक इस केस को आइसोलेटेड से मत देखिए, ऐसे केसेस और भी बहुत से हुए हैं जिससे हम कह सकते हैं कि पुलिस का जो कानून का भय है अपराधियों में कहीं ना कहीं है नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन ये कुछ कुछ परसेंटेज ऐसे अपराधी हैं जो कि जिन्होंने ठान लिया है कि हमने करना ही करना है, तो उनके लिए कानून और पुलिस कोई मायने रखती नहीं है। जिन लोगों को ये मालूम है कि ये मर्डर करने के बाद मुझे जेल में रहना है काफी दिन तक, तो उसके दिमाग में चाहे कानून कुछ भी हो उसके लिए डर होना या नहीं होना अलग बात है, but by and large public के दिमाग में पुलिस का डर रहता है। अगर ऐसी बात होती तो देश देश और पूरे दिल्ली और देश में पूरी अराजकता हो जाएगी कि किसी के दिमाग में पुलिस और कानून का डर है ही नहीं। ऐसी बात इसमें है नहीं। कुछ एक आइसोलेटेड केसेज हैं जो कि ऐसे सिरफरे दिमाग वाले हैं जिनको आ, कानून और पुलिस का भय नहीं रहता है और वो चाहते हैं कि हमने जो करना है करना जाए, कर लिया जाए। ऐसे ही जो टेररिस्ट होते हैं, हीनियस क्राइम में रहते हैं, अभी आपने गैंगस्टर्स को देखा है, इस गैंगस्टर्स का जो मर्डर हुआ उसमें भी लोगों को अगर हम ये कहें कि उनके दिमाग में पुलिस और कानून का भय नहीं है तो वो उसके लिए उस पर्टिकुलर केस के लिए तो लागू होता है, लेकिन एज ए होल अगर देखें हम दिल्ली में तो ऐसी बात नहीं है। कानून की व्यवस्था है यहाँ पर और रूल ऑफ लॉ अभी है, और वो रूल ऑफ लॉ को लागू करने के लिए पुलिस की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो अपना काम बखूबी कर रही है। Kejriwal साहब का ये कहना कि पुलिस के का भय खत्म है, वो ऐसी बात एक दो केसेस को लेकर हम नहीं कह सकते। और पुलिस ने जो भी इसमें तत्परता से कार्य करके उसको पकड़ लिया, क्योंकि वो मौके से भाग गया था, फिर भी पुलिस ने इतनी जल्दी पकड़ लिया है, ये भी एक काबिल तारीफ बात है। लेकिन हाँ, अगर समय रहते इसके बारे में मालूम होता कि इन दोनों के बारे में अच्छे रिलेशन है, जैसे अभी बता रहे थे सेंगर जी, अगर ऐसे रिलेशन थे और इनमें रिलेशन में दरार पड़ गई थी तो उनके घर वाले या कोई और पुलिस में पहले खबर कर देते तो हो सकता है कोई प्रिवेंटिव मेजर पुलिस द्वारा लिया जा सकता था।
जी
लेकिन ये तभी पॉसिबल होता जब पुलिस को इसकी पहले जानकारी होती। तो ये ये बात जरूरी है कि ये पुलिस और कानून का भय पब्लिक में है और रहना चाहिए ताकि रूल ऑफ लॉ एस्टेब्लिश रहे हमारे देश में और हमारे दिल्ली में।
बिल्कुल राव साहब, देश की राजधानी का ये मामला है जहां की हम बात कर रहे हैं और जब भी इस तरह की घटनाएं हुई हैं, चाहे निर्भया का मामला हो, चाहे कंझावाला के केस हो, तब बड़े सारे कदम उठाने की भी बात की गई है, लेकिन उसके बाद जब इस तरह की और घटनाएं होती हैं तो बड़ी चिंता लोगों की बढ़ जाती है। आपको क्या लगता है, ऐसा क्या करने की ज़रूरत है कि ऐसे मामलों पर लगाम लगे?
देखिए, ये इसमें कोई डाउट नहीं है कि ऐसे जो केसेज होते हैं तो आम लोगों की भावनाओं पे असर पड़ता है और आम लोग ये समझते हैं कि ये हो क्या रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन इसके बाद भी पुलिस को अपना काम करते रहना चाहिए। पुलिस अपना काम जो कर रही है उसमें पब्लिक का सहयोग, पब्लिक का कोऑपरेशन लेना बहुत जरूरी है। इसमें पुलिस को जो, जो अपने साथ में पब्लिक की मदद लेने के लिए जो जो कार्रवाई करनी है उनकी मीटिंग्स करें, उनको मोटिवेट करें और ऐसे लोगों को जो जिसके साथ में क्राइम हो जाता है जो उनको उनको सांत्वना दें और जो भी लीगल एड है उनको दी जाए या फाइनेंशियल एड दिलवाई जाए, जो भी कानून के अंदर कानून के में प्रिस्क्राइब्ड है वो सारा करें। पुलिस को भी एक मानवीय चेहरा उनके साथ में रखना पड़ेगा, जो विक्टिम फैमिली है उनके साथ में, और जो अपराधियों के साथ में धरपकड़ जरूरी है और अपराधियों को प्रिवेंटिव मेजर्स, यानी कि अगर कोई अपराधी बाहर आया हुआ, जेल से आया हुआ है या किसी अपराधी के बारे में मालूम होता है कि ये अपराध की प्रवृत्ति का वाला आदमी है, उसके उसके खिलाफ प्रिवेंटिव मेजर्स लेने चाहिए। पब्लिक को ये मालूम होना चाहिए कि पुलिस हमारे लिए काम कर रही है, ये बहुत जरूरी है। जब तक पब्लिक का फेथ पुलिस में नहीं होगा तब तक ये पब्लिक, आम पब्लिक यही सोचेगी कि पुलिस कर क्या रही है।
जी
तो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट काम है पब्लिक को अपने साथ में साथ में रखें, उनका कॉन्फिडेंस को गेन बढ़ाया जाए, जो कि अभी कहीं इन केसेस की वजह से कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लूज होता जा रहा है, उसको मेंटेन करना, उसको बढ़ाना पुलिस की प्राथमिकता होनी चाहिए।
शुक्रिया एलन राव साहब हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये बातें रखने के लिए सामने। लेकिन ये जो मामला है जिसके बारे में हम आपको बता रहे हैं, बहुत चिंताजनक ये जो है मामला है। आप देखिए यहाँ पर किस तरह से एक लड़की की जो है वो हत्या कर दी जाती है। दिल्ली के Shahbad Dairy इलाके की एक घटना है। सोलह साल की लड़की की चाकुओं से गोदकर यहाँ पर हत्या कर दी गई। पूरी वारदात सी सी टी वी में भी कैद हुई, जिसमें दिख रहा है कि लोग भी वहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन बेखौफ होकर ये जो आरोपी है ये इस लड़की की हत्या यहाँ पर कर देता है। हालांकि दिल्ली में इस नाबालिग की हत्या का जो मामला है, इसमें आरोपी जो है उसको पुलिस ने Bulandshahr से गिरफ्तार कर लिया है। एक ब्रेक के लिए यहां पर रुकते हैं। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने राहुल गांधी और कांग्रेस के अन्य वरिष्ठ नेताओं के साथ आज दिल्ली में अहम बैठक की। कर्नाटक में जीत के बाद कांग्रेस अब बाकी राज्यों में होने वाले चुनावों के लिए कमर कस रही है और इस साल मध्य प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना में चुनाव होने हैं। और वहीं राजस्थान को लेकर बार बार ये सवाल उठ रहा है कि क्या सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच चल रहे विवाद का अंत होगा। राजस्थान में इस साल चुनाव हैं और चुनाव से पहले ये बढ़ती खींचतान कांग्रेस की चिंता बढ़ा रही है। अब आज कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सचिन पायलट के साथ आज दिल्ली में अलग अलग बैठकें करेंगे।
स्थिति नहीं आई कि आप किसी को मनाने के लिए ऑफर करो, आप कौन सा पद स्वीकार करोगे। ऐसा आज तक ऐसी कभी हुआ नहीं जिंदगी में, ना कभी होगा। कांग्रेस बहुत मजबूत संगठन है, आज भी हाईकमांड बहुत मजबूत है। ना किसी कार्यकर्ता नेता की इतनी हिम्मत है वो कहे नहीं ये नहीं मैं ये लूंगा पद, ऐसा कभी होता नहीं है। ये सब स्टोरी अखबार में चलती रहती है या फिर कुछ लोग चलाते रहते हैं या स्टोरी बनवाते रहते होंगे, कोई दम नहीं है।
अभी हमारा डिस्कशन हुआ, लंबा लंबा चौड़ा डिस्कशन हुआ और हमारी इंटरनल असेसमेंट है कि एक सौ, एक सौ छत्तीस, एक सौ छत्तीस मिली कर्नाटक में। हमारा इंटरनल असेसमेंट है कि हमें एम पी में एक सौ पचास मिलने जा रही है। तो कर्नाटक में जो किया उसको हम रिपीट उसको हम रिपीट करने जा रहे हैं। Thank you.
हमारे सहयोगी उमा शंकर सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं। उमा, राजस्थान तो एक चिंता है कांग्रेस के लिए, उस पर मैं आपसे बात करूंगा, लेकिन आज जो बैठक हुई, राहुल गांधी कह रहे हैं कि लंबा डिस्कशन हमारा हुआ और मध्य प्रदेश में एक सौ पचास सीटें वो जीत सकते हैं। क्या क्या चर्चा हुई, क्या खबर निकल कर आई इस बैठक से?
जी देखिए, मध्य प्रदेश में इस साल के अंत में चुनाव होना है राजस्थान और छत्तीसगढ़ के साथ साथ। तो कांग्रेस पार्टी को, जैसा कि राहुल गांधी खुद बता रहे थे कि इंटरनल सर्वे कांग्रेस पार्टी ने जो कराया है उसमें कांग्रेस पार्टी को इस बात की उम्मीद है कि उन्हें उन्हें जीत मिलने जा रही है मध्य प्रदेश में। और यही वजह है कि मध्य प्रदेश कांग्रेस के तमाम बड़े नेता, चाहे वो अरुण यादव हों, चाहे वो कमलनाथ हो, उन सबों के साथ यहाँ दिल्ली में बैठक हुई। तकरीबन डेढ़ से दो घंटे तक ये बैठक चली और असेसमेंट किया गया कि आखिरकार किस तरीके से यहाँ पे चुनावी रणनीति को आगे बढ़ाया जाए। तो मध्य प्रदेश, जैसा कि पिछली बार जो चुनाव हुआ था कांग्रेस पार्टी ने उसे जीता था, लेकिन बाद में बीजेपी ने वहाँ पे सरकार बनाई थी तोड़ फोड़ करके और उसके बाद से बीजेपी को वहाँ पे सरकार है। तो एक एंटी इनकम्बेंसी जो फैक्टर है वहाँ पे देखा जा रहा है और कांग्रेस पार्टी को इस बात से भी उम्मीद बनती है क्योंकि बीजेपी के जो निचले स्तर के जो कई नेता हैं वो उन्होंने कांग्रेस वो कांग्रेस में आए हैं, कांग्रेस में शामिल होना चाहते हैं। तो इस सब मद्देनज़र कांग्रेस पार्टी ने आज बड़ी चर्चा की है और उनको इस पार्टी को लगता है कि मध्य प्रदेश जो है उनके हाथ में आने जा रहा है और इसलिए कांग्रेस पार्टी ने समय रहते वहाँ पे चुनावी तैयारियों का जायजा लेना शुरू कर दिया है। ताबिश।
और राजस्थान की अगर बात करें उमा, तो यहाँ पर मल्लिकार्जुन खड़गे, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, सचिन पायलट से अलग अलग बैठकें उनको करनी है, लेकिन बैठकें तो कई सारी हो चुकी हैं इससे पहले भी अलग अलग मौक़ों पर, लेकिन ये मसला हल नहीं होता है। इस पर क्या दुविधाएं कांग्रेस के सामने अब तक रही हैं और क्या अभी कोई उम्मीद है कि ये मामला जो है हल होगा?
जी बिल्कुल, देखिए ताबिश की अभी जो तीन बैठक हुई, चाहे वो दिल्ली इकाई के साथ बैठक हो कांग्रेस की, या फिर मध्य प्रदेश इकाई के साथ हो, या फिर पंजाब इकाई के साथ, उस बैठक में राहुल गांधी भी शामिल हुए मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ। लेकिन अब जो बैठक तीन बजे होनी थी राजस्थान को लेकर, उसे छः बजे शाम के लिए पोस्टपोन किया गया। तो अब जो छः बजे बैठक होगी, ये बताया जा रहा है कि अशोक गहलोत से मल्लिकार्जुन खड़गे पहले मिलेंगे, सचिन पायलट से उसके बाद मिलेंगे, या पहले सचिन पायलट से भी मिल सकते हैं। लेकिन ये साफ नहीं है कि इस बैठक में या इन बैठकों में राहुल गांधी शामिल होंगे किसी रूप में या नहीं होंगे, क्योंकि आज रात को इनको बाहर निकलना है।
हम्म
तो सारा दारोमदार इस बात पर है कि क्या राहुल गांधी उसमें शामिल होते हैं। और जिस तरीके से एक लंबा खींचतान जो है चला है, जैसा कि हमने देखा अभी अशोक गहलोत जब दिल्ली पहुंचे तो उन्होंने आते ही एक कड़ा बयान जो है वो दे दिया है।
जी
उन्होंने उन खबरों के हवाले से बात की है जिसमें ये कहा जा रहा है कि सचिन पायलट को शायद फिर से प्रदेश अध्यक्ष का पद दिया जाए, जो कि अशोक गहलोत कतई नहीं चाहेंगे। तो अब ये जो खींचतान है वो इसलिए ज़्यादा अहम हो गई है क्योंकि सचिन पायलट ने एक अल्टीमेटम दिया हुआ है तीन मांगों के साथ। उन्होंने कहा है कि अगर इस महीने के अंत तक सरकार ने, राजस्थान सरकार ने वो मांगे नहीं मानी तो वो फिर आंदोलन चलाएंगे। तो अब ऐसी स्थिति है क्योंकि राजस्थान में भी चुनाव होना है, उसके पहले चुनाव की तैयारियां होनी है, और उससे पहले इन दोनों में अगर एकजुटता होती है तो वहाँ कांग्रेस को कुछ उम्मीद बंधेगी।
हम्म
अगर इस तरह से दोनों ही दलों में, दोनों ही खेमों में खींचतान रहा तो वहाँ का प्रॉस्पेक्ट जो है वो धूमिल होता है। तो इसलिए कोशिश ही की जाएगी कि जल्दी इस मसले को सुलझाया जाए, लेकिन देखना होगा कि शाम की बैठक में क्या कुछ निकलता है। ताबिश।
बिल्कुल उमा, आप इस पर नजर बनाए रखिए। शाम की बैठक से जो अपडेट आएगा उसके लिए आपके पास हम वापस लौटेंगे। फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुकते हैं। मणिपुर की बात अब करते हैं। मणिपुर में हुई ताज़ा हिंसा में एक पुलिस के जवान समेत पांच लोग मारे गए हैं और सूत्रों के मुताबिक इम्फाल के आसपास के इलाकों में ये ताज़ा हिंसा हुई है और साथ ही कई दूसरे इलाकों में भी कर्फ्यू तोड़कर लोग सड़कों पर उतरे हैं। इसके बाद सुरक्षा बलों ने हवाई फायरिंग यहां पर की और आंसू गैस के गोले छोड़े गए। इस बीच आज गृहमंत्री अमित शाह भी मणिपुर के दौरे पर जा रहे हैं। अपने दौरे से पहले उन्होंने मणिपुर में शांति बनाए रखने की अपील की है। इस बीच सेना ने तीन उपद्रवियों को हथियारों के साथ पकड़ा है। हथियारों में इंसास राइफल, भारी मात्रा में कारतूस, ग्रेनेड और डेटोनेटर बरामद किए गए हैं। इससे पहले मणिपुर के सी एम एन बीरेन सिंह ने कहा कि राज्य में अब तक अलग अलग घटनाओं में चालीस आतंकी मारे गए हैं। उन्होंने कहा कि कई आतंकी गांव वालों के घर जलाने आए थे। मुख्यमंत्री के मुताबिक आतंकी एम सिक्सटीन और ए के फोर्टी सेवन जैसी राइफल लेकर आए थे और आम लोगों के खिलाफ इनका इस्तेमाल कर रहे थे। साथ ही उन्होंने कहा कि आतंकियों की ओर से लगातार हमलों के बाद पुलिस को कार्रवाई करनी पड़ी।
No, just uh, mass combing operations uh, along with the helicopter surveillance has started, and uh, we are trying to find out if the culprits, those militants who are attacking the civilians.
अब आपको ये दिखाते हैं कि मणिपुर में क्यों हो रही है हिंसा और हिंसा के पीछे की वजहों का एक लंबा इतिहास भी रहा है। आप ये रिपोर्ट देखिए।
मणिपुर में हालात तनावपूर्ण बने हुए हैं, लेकिन ऐसा क्या हुआ है कि ये राज्य आज हिंसा की आग में जल रहा है। इसलिए जरूरी है कि हम यहाँ पीछे मुड़कर इन हिंसा की वजहों की पड़ताल करें। All tribal student union Manipur ने तीन मई को एक रैली का आयोजन किया था। रैली अप्रैल में आए मणिपुर उच्च न्यायालय के उस आदेश के खिलाफ थी जिसमें राज्य सरकार को ये कहा गया था कि वो मैतेई समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा देने पर विचार करे। लेकिन अदालत के इस फैसले पर विरोध क्यों हुआ? मणिपुर राज्य पहाड़ी और घाटी इलाकों में बटा हुआ है। पहाड़ी इलाकों में नागा, कुकी और मिजो जनजाति की संख्या ज्यादा है, वहीं घाटी में मैतेई आबादी ज्यादा है। मणिपुर एक पहाड़ी इलाके वाला राज्य माना जाता है, लेकिन पहाड़ी इलाकों में आबादी घाटी के मुकाबले बहुत कम है। ऐसे में मैतेई समुदाय की मांग क्या थी और नागा कुकी की तरफ से ये विरोध क्यों हो रहा था? मैतेई हमेशा से मांग करते रहे हैं कि उन्हें अनुसूचित जनजाति में शामिल किया जाना चाहिए। वहीं नागा और कुकी समुदाय को लगता है कि अगर ऐसा हुआ तो उनका हक छिन जाएगा, क्योंकि राज्य में पचास फीसदी से ज्यादा आबादी मैतेई लोगों की ही है। मैतेई राज्य में राजनीतिक तौर और आर्थिक तौर पर बहुत ज्यादा ताकतवर हैं। साठ सीटों वाली मणिपुर विधानसभा में चालीस सीटें घाटी से आती हैं, जहां मैतेई रहते हैं, और बाकी की बीस सीटें पहाड़ी इलाकों की हैं। नागा कुकी समुदाय को लगता है कि अगर मैतेई को अनुसूचित जाति का दर्जा मिल जाता है तो राज्य में जमीन के अधिकारों को लेकर संघर्ष बढ़ जाएगा और बहुसंख्यक मैतेई समुदाय का इसको फायदा मिलेगा। अभी तक घाटी में रहने वाले लोग पहाड़ी इलाकों में जमीन नहीं खरीद सकते हैं, लेकिन अनुसूचित जनजाति का दर्जा मिलने के बाद मैतेई ऐसा कर सकेंगे, यानी कि वो पहाड़ी इलाकों में जमीन आसानी से खरीद सकेंगे। वैसे राज्य सरकार के कुछ दूसरे फैसलों का भी विरोध हो रहा है, जिसकी वजह से ये सभी समुदाय आमने सामने इस वक्त हिंसक हो चुके हैं। राज्य सरकार का मानना है कि म्यांमार से सीमा पार कर प्रवासी गैर कानूनी तौर पर आकर मणिपुर के जंगलों में बस रहे हैं। सरकारी जमीन, सुरक्षित जंगलों पर भी कब्जे हो रहे हैं। इसे रोकने के लिए सरकारी जमीन और जंगल से कब्जा खाली करवाया गया। कुकी समुदाय सरकार के इस फैसले का भी विरोध कर रहा है। कुकी समुदाय ने इस कदमों को अपने ऊपर हमला माना है, क्योंकि म्यांमार के शरणार्थियों और कुकी वंशावली का एक साझा इतिहास रहा है।
वहीं दूसरी तरफ राज्य सरकार ने ड्रग माफिया पर भी लगाम कसने के लिए कई फैसले लिए हैं। पहाड़ी इलाकों में अफीम की खेती पर रोक लगाने के लिए वो लोगों को गिरफ्तार करती आ रही है। अफीम के फसल को नष्ट करने के भी राज्य सरकार ने आदेश दिए हैं। लेकिन राज्य सरकार के इस फैसले का भी विरोध हुआ है, क्योंकि स्थानीय समुदाय इसे अपने रोजगार से जोड़कर देख रहा है। नष्ट की गई खेती के मुआवजे का वादा भी राज्य सरकार ने पूरा नहीं किया था और इसे लेकर भी विरोध अप्रैल में हिंसक हो गया। तो ऐसे में इन हालातों में शांति की स्थापना इस राज्य में, मणिपुर में कैसे संभव हो? साफ है कि अगर मणिपुर में शांति बहाल करना है तो बीच का रास्ता निकालना ही होगा। मैतेई बहुल राज्य में राज्य सरकार को यह भरोसा देना होगा कि वो हर फैसले में नागा, कुकी और मीजो समुदाय के साथ भी खड़ी है। स्थानीय आदिवासी समुदायों में भी सरकार को भरोसा जगाना होगा ताकि वो उग्र संगठनों के बहकावे में ना आए। नए उद्योग और रोजगार के साधन बढ़ाने पर भी राज्य सरकार को इस वक्त जोर देने की जरूरत है ताकि जमीन को लेकर रोज के आपसी संघर्ष कम हो सके।
ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक भारतीय मूल के हैं, ये बात तो सब लोग जानते हैं, लेकिन ब्रिटेन के उप विदेश मंत्री तारिक अहमद का भी भारत से गहरा रिश्ता है। उनका ननिहाल राजस्थान के जोधपुर में है, जहां पहुंचने पर उन्हें अपनी मिट्टी की खुशबू मिली तो उन्होंने हमारे सहयोगी हमारे सहयोगी हर्षा कुमारी सिंह से अपने परिवार की बेहद निजी बातें शेयर की। ये बातचीत आपको सुनाते हैं।
आज हमारे साथ एक बहुत ही खास मेहमान हैं, लॉर्ड अहमद, लॉर्ड तारिक अहमद, जो यू के के उप विदेश मंत्री हैं। क्या खास है लॉर्ड अहमद के बारे में? सबसे पहले तो क्या ये जोधपुर के मूल के हैं, इनका ननिहाल जो है वो जोधपुर में है। दूसरा, इनको एक सिरायत मिली है, और वो कौन सी सिरायत? विंबलडन। वैसे तो विंबलडन टेनिस के लिए जाना जाता है, लेकिन लॉर्ड अहमद को विंबलडन की जागीर मिली है एक तरीके से। लॉर्ड अहमद, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जो आपका राजकीय चिन्ह है जो आपको मिला है उसमें दो मोर हैं।
जी जी जी
<laughs> तो मेरे को लगता है ये मोर की आवाज आपको यहाँ जोधपुर खींच लाई है, जो आपका ननिहाल है।
जी
लेकिन हम जोधपुर की बात करें उसके पहले मैं आपसे एक चीज पूछना चाहती है चाहती हूँ जो हर हिंदुस्तानी के जहन में है। जिन लोगों ने दो सौ साल पहले दो सौ साल के लिए हमारे पे हुकूमत की, उसी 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 गवर्नमेंट में, उसी देश में दो ऐसे लोग हैं, आप और जो आपके प्रधानमंत्री हैं, जो भारतीय मूल के हैं, और एक तरह से अब आप उनकी हुकूमत में शामिल हो गए हैं।
जी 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 जी।
मैं ये नहीं कहूँगा हम उनकी हुकूमत में शामिल हैं, हम उस हुकूमत के हिस्से हैं।
हिस्से हैं।
और प्रधानमंत्री जनाब ऋषि सुनक जो हैं वो तो प्राइम मिनिस्टर की हैसियत से उनका तो बड़ा अहम रोल है। मगर आपने जो जिक्र जिस तरह किया है कि ये कनेक्टिविटी इंडिया से, भारत से किस तरह से हुई है, और आपने वो दो मोरों का, परिंदों का भी जिक्र किया है, बल्कि जब वो क्रेस्ट जो मेरा as Lord Ahmad of Wimbledon जब बनाया गया था, उस वक्त पूछा गया था मुझसे कि आप अपनी ख़ानदान की तारीख़ के बारे में बताएं। तो उस वक्त जब मैंने अपनी वालदा मोहतरम, खुदा उनको हर रंग में दर्जन बुलंद करे उनके, जब मैंने उनका जिक्र किया जोधपुर, तो वो जो हमारे आर्टिस्ट होते हैं वो लेके फिर उन्होंने पेश किया कि ये परिंदे जो हैं जोधपुर से भी हैं, विम्बलडन से भी उनका ताल्लुक है। और आपने वो पीकॉक्स का भी देखा है कि वो जो हैं किस तरफ वो मोरनियाँ जो हैं वो भी एक हिंदुस्तान के हिस्से के रिफ्लेक्शन है, क्योंकि मेरे पिताजी जो थे वो गुरदासपुर के थे, पंजाब के। तो इस रंग में वो एक बड़ा गहरा ताल्लुक है।
बिल्कुल। आप जैसे कई दूसरे भी भारतीय मूल के लोग हैं जो इंग्लैंड में आना चाहते हैं पढ़ाई के लिए, वीज़ाज का बड़ा मसला है। अभी की अभी आपकी जो सरकार है उसने कहा है कि जो वीज़ाज है उसमें वो जो डिपेंडेंट्स हैं उनको नहीं दिया जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इमिग्रेशन हो रहा है, इमिग्रेशन रोकना चाह रहे हैं। लेकिन एक तरफ जो इमिग्रेंट्स हैं वही तो आप जैसे I mean लोग हैं वो एक तरह से कितना योगदान दे रहे हैं अर्थव्यवस्था को, वहाँ की कल्चर को, बहुत कुछ हो रहा है। तो क्या सोच है इसमें, और क्योंकि आप और ऋषि सुनक एक तरह से इंडिया से इतना ताल्लुकात रखते हैं, क्या ये सोच, आपकी राय क्या है इसमें और क्या सोच है सरकार की?
पहली चीज़ तो बुनियादी बात यह है कि हर माइग्रेंट कम्युनिटी में, उसमें हिंदुस्तानी भी, पाकिस्तानी भी, यो भी साउथ एशिया से आया है, अफ्रीका से आया है, और उन्होंने यू के को अपना मुल्क बनाया है, उन्होंने साथ साथ उस मुल्क की तरक्की की तरफ भी उनका बहुत बड़ा हाथ है। जो आपने बात की है वीज़ा की, वो सिर्फ एक थोड़ी बदल आई है। पहली चीज़ ये अंडर ग्रेजुएट ऑफर है कि वहाँ अंडर ग्रेजुएट्स वो वैसे की वैसे ही है कि आप वहाँ आएँ, आप अपनी तीन चार साल की पढ़ाई मुकम्मल करें, बल्कि उससे बढ़ के दो साल का अब ऑप्शन ये भी है, दो साल पहले हमने इसमें तब्दीली लाए थे कि आप वहाँ काम भी कर सकते हैं। उसमें हमारा फ़ायदा है यूनिवर्सिटीज़ का, जो इंसान आ रहा है वहाँ पढ़ रहा है उनका ज़ाती फ़ायदा है, मगर वो सिर्फ एकेडमिक क्वालिफिकेशन लेके नहीं, मगर काम का भी एक्सपीरियंस लेके फिर अपने मुल्क वापस जा सकते हैं। पहली बात तो ये है। दूसरी चीज़ यो रिसर्च और पी एच डी के जो स्टूडेंट्स हैं, और रिसर्च में यूनाइटेड किंगडम, बरतानिया और भारत का बहुत गहरा ताल्लुक है, बल्कि ये मेरा जो दौरा है इसके ऊपर भी ख़ास तवज्जो दे रहे हैं। और अगर आप ये अभी कोविड के हवाले से देखें, जो रिसर्च कैपेबिलिटीज़ ऑक्सफोर्ड की थी, जो सीरम इंस्टीट्यूट जो पूना में था उनकी मैन्युफैक्चरिंग, उसमें भी दिखाया गया है कि ये जो एकेडमिक और रिसर्च कोलैबोरेशन है दोनों, ब्रितानिया और भारत के दरमियान बहुत अहम है और बहुत ज़रूरी है दुनिया भर के लिए। जो आपने सिर्फ यो एक बदल लाए हैं, यो एक साल के लिए आते हैं वहाँ स्टूडेंट्स पढ़ने के लिए, मास्टर्स करने सिर्फ एक साल के लिए। उनमें ये है क्योंकि उनमें अक्सर कुछ ऐसे लोग, ये सिर्फ भारतीय नुक्ते से नहीं मगर पूरी मुल्कों को मिला के जाहिर हो रहा था कि कुछ ऐसे इंस्टीट्यूशंस हैं कि वो काम करके पूरा अपना कोर्स पूरा नहीं कर रहे, तो इसमें थोड़ी तब्दीली लाई गई है। मगर जो मेन तब्दीलियाँ ला रहे हैं वो इसलिए नहीं है, जायज़ इमिग्रेशन में हमारे मुल्क को, ब्रितानिया को बहुत फ़ायदा हुआ है। जो इलीगल इमिग्रेशन है उसको हम रोकना चाह रहे हैं। मगर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, जो स्टूडेंट ऑफर है ब्रितानिया की तरफ से, ख़ास तौर पे जो हिंदुस्तानी स्टूडेंट हैं, आप हमारी एन एच एस की तरफ देखें, वो डॉक्टर्स जो हैं अक्सर या तो वो ब्रिटिश इंडियन ओरिजिन के हैं या British Pakistani, British Bangladeshi, British Sri Lanka। तो साउथ एशिया का इन्फ्लुएंस बहुत भरे है हमारे ऊपर, बहुत बड़ा है यू के की N H S health service. मगर इसी तरह बहुत ज़रूरी है कि जो फ्लो है प्रोफेशंस में वो भी जाए रखें। तो हम चाहते हैं कि और स्टूडेंट्स आएँ, इसलिए हमारी ऑफ़र बढ़ी है। बल्कि अगर आप अभी के स्टेटिस्टिक्स देखें, सबसे जो बड़ी स्टूडेंट पॉपुलेशन you के में इस वक्त अब चीनी चीन की तरफ से नहीं है, भारत की तरफ से।